नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। देश में पाँच लोकसभा सीटों के लिए चुनाव सात चरण में समाप्त हो गया। इस बार कुल 8,360 उम्मीदवारों ने चुनाव में अपनी किस्मत आजमाई। अब बस इंतजार है तो चुनाव के नतीजों का, जो थोड़ी देर बाद से आने शुरू हो जाएंगे। इस चुनाव नतीजों का पूरा देश बेसब्री से इंतजार कर रहा है। वहीं देश में किसकी सरकार बनेगी अब ये आने वाले कुछ ही घंटों में तय हो जाएगा। वहीं रिजल्ट आने से पहले एनडीए और इंडी गठबंधन में हलचल तेज हो गई है। आज 80 दिनों का इंतजार खत्म हो रहा है। चुनाव में किसने कितनी मेहनत की है और देश की जनता ने किस पर लुटाया है अपना प्यार, ये भी क्लियर हो जाएगा। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये है कि आज थोड़ी देर बाद क्या होने वाला है, क्या लग रहा है, देश की जनता का प्यार किससे मिल रहा है, इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
अस्सी दिनों का इंतजार खत्म हो रहा है। कहते हैं कि जैसे एक स्कूल में बच्चा जब परीक्षा देकर आता है, रिजल्ट का बेसब्री से इंतजार रहता है, वैसे ही उम्मीदवारों को भी एकदम से बेसब्री से इंतजार होगा, क्या होने क्या वाला है आज।
देखिए, ट्रेलर तो आ चुका है, एग्जिट पोल एक तरफा बता रहा है और मुझे लग रहा है कि इसमें कोई तब्दीली नहीं आने वाली।
हम्म।
प्रधानमंत्री मोदी शाम तक में विजय घोषित कर दिए जाएंगे। बहुत लोगों का हार्ट बर्न होने वाला है, कलेजा फटने वाला है, बहुत लोग रोएंगे, बहुत सारे लोग जो है छाती पीटेंगे। लेकिन एक जो चिंता की बात है, जो देश के लिए अच्छी बात नहीं है, ये जानकारी मैं दे दूं कि काउंटिंग के लिए अब तक जितनी भी तैयारी होती रही है पिछले चुनावों में, इस बार अभूतपूर्व, आप ये समझिए, अभूतपूर्व तरीके से सुरक्षा व्यवस्था कराई गई है।
हम्म।
तीन-तीन लेयर्स में सिक्योरिटी लगाई गई है। क्यों ऐसा हो रहा है?
हम्म।
क्योंकि कुछ ऑलरेडी इनपुट्स एजेंसियों को मिली हुई है कि विपक्ष कुछ एनजीओज के साथ मिलके, आंदोलन जीवियों के साथ मिलके ये लोग उपद्रव करने वाले हैं।
हम्म।
और ये लोग, आप देखिए कि एग्जिट पोल आने से पहले से ही इन लोगों ने माहौल बनाना शुरू कर दिया। कल इलेक्शन कमीशन की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, उसमें आप देखिए कि किस तरीके से एक ट्रेंड उन्होंने बताया कि ईवीएम के ऊपर सवाल उठता है हर बार फर्स्ट फेज के चुनाव से चार दिन पहले 2019 में भी और इस वक्त भी आप सुप्रीम कोर्ट चले जाते हो, भाई ईवीएम बेकार है।
जी। हम्म।
भाई कौन फंड कर रहा है इस तरह के वकीलों को?
2019 के बाद आपका आंख खुलता है 2024 में, 5 साल सोए रहते हो। एक एलिगेशन ये लोग प्रूव नहीं कर पाए ईवीएम के खिलाफ, और ये लोग पूरे, अब आप ईवीएम के ऊपर सवाल खड़े करोगे तो क्या मतलब? और ये पूरी दुनिया तो आजकल तो ग्लोबल वर्ल्ड है। आपका जो सबसे बड़ा विपक्ष का नेता है वो कह देता है कि ये तो पहले से ही फिक्स्ड मैच है, मैच फिक्स्ड है, खेल क्यों रहे हो? और जब आप परफॉर्म नहीं कर पाते हो, जब आपको ये पता चल जाता है कि चुनाव हारने वाले हो, तो आप माहौल क्रिएट करना शुरू कर देते हो। अभी तो शुरुआत है, सरकार बन जाने दीजिए, ऐसी ऐसी स्टोरी सामने आएगी, बहुत सारी बातें। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि हम तो नहीं बता सकते, अदरवाइज बाहर से विदेशी ताकतों के द्वारा इस इलेक्शन को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की गई है, विदेश से फंडिंग आई है, विदेशी एजेंसीज के साथ मिलकर इन लोगों ने जो गंदगी फैलाई है, ये तो हिंदुस्तान को बदनाम और बर्बाद करने की पूरी साजिश है। अब सिक्योरिटी क्यों बनाई जा रही है, क्यों किया जा रहा है? क्योंकि आप देखिए, चुनाव खत्म होने के बाद ये तिहाड़ी चीफ मिनिस्टर दिल्ली वाला भ्रष्टाचारी जेल के अंदर गया। जेल के जाने से पहले क्या बोल रहा है कि एक भी ऑब्जेक्शन तुम खड़े कर दोगे तो फिर से चुनाव होगा। You are provoking. इसी तरह की मीटिंग जो है, आप देखिए, ये अखिलेश यादव वो क्या भाषण दे रहे हैं कि जनता तैयार बैठी हुई है क्रांति के लिए, तो ये के लिए जान हथेली पे लेकर के क्या करना चाह रहे हो? ये डेमोक्रेसी बचाएंगे भाई? जब कर्नाटक में चुनाव जीतते तो क्यों नहीं कहते कि भाई ईवीएम खराब है? हिमाचल में जीतते हो तो क्यों ईवीएम खराब नहीं होता? तेलंगाना जीतते हो तो क्यों भाई? बंगाल में ममता बनर्जी जीत जाती है तब ईवीएम ठीक रहता है, दिल्ली में यही नटवरलाल जीतता है तो ईवीएम ठीक रहता है, पंजाब में नटवरलाल जीतता है तो ईवीएम ठीक है। और जब चुनाव हारते हो तो ईवीएम खराब, तो इलेक्शन कमीशन खराब, तो बाकी सारे लोग खराब हो जाते हैं। तो इस तरीके से लोगों को और आज सचेत रहने की आवश्यकता है। सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप पे तरह तरह की अफवाहें फैलाई जाएंगी।
ये विपक्ष का जो पूरा प्लान जो है बड़ा ही डरावना सा लग रहा है, क्योंकि ये लोग अभी तक, अभी तक न rahul Gandhi, न ये नटवर लाल, न ममता बनर्जी, न अखिलेश यादव, न स्टालिन, न उद्धव ठाकरे, किसी का एक भी बयान किसी बड़े लीडर का नहीं आया है कि जिसमें इन लोगों ने कहा हो कि ठीक है एग्जिट पोल को हम नहीं मानते, ठीक है नहीं मानिए, कोई दिक्कत नहीं है। किसी के मुंह से आपने ये बात सुनी कि कोई ये कह रहा हो कि जनता का फैसला 4 तारीख को आ ही जाएगा, जो जनता का फैसला होगा उसको हम मानने को तैयार हैं? किसी ने कहा नहीं। क्यों? क्योंकि मन में चोर है। ये लोग कोई गंदा प्लान करके बैठे हुए हैं। भाई डेमोक्रेसी की तो खूबसूरती यही होती है कि जनता का फैसला आ गया, आप उसको सर्वमान्य, उसको मानना पड़ेगा। इतनी से मर्यादा तक नहीं है इन लोगों के, कितने बौने लिलीपुटियन पॉलिटिशियंस आ गए हैं। वो क्यों, क्यों ऐसा है? क्योंकि इन लोगों के अपने बदौलत लोग राजनीति में आए नहीं है।
हम्म।
किसी का बाप जो है वो बड़ा नेता था, किसी के बाप ने, किसी के दादा ने, किसी की दादी ने, उसी की कमाई खा रहे हैं ये लोग, नेता बन गए हैं अपने आप। तो जो इलेक्टोरल प्रोसेस है, जब पार्टी के अंदर आप by virtue of being a son और ग्रैंड डॉटर और ग्रैंड सन आपको जो है सत्ता मिल जाती है पार्टी के अंदर, आपको लगता है कि देश ने को भी आपने लिखवा लिया है, देश पे भी आपकी बपौती हो गई है। ये बदतमीजी है। कम से कम कोई आदमी आकर के तो ये कहे कि ठीक है, जितना लड़ना था हम लड़ लिए, जितना आरोप प्रत्यारोप भाई ठीक है इलेक्शन में होता है, बट इतना तो सेंसिबिलिटी होना चाहिए कि सामने आकर के कि भाई देखिए जो हो गया सो हो गया।
हम्म।
राजनीति में हम एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं, और ये फ्रस्ट्रेटेड आदमी राहुल आकर के कह रहा है तुमने वो 295 देखा है एग्जिट पोल, हाँ ये, ये, हाँ ये एग्जिट पोल जो है वो मोदी का एग्जिट पोल है।
295 सॉन्ग सुना है।
भाई चुनाव खत्म हो गए, प्लीज रिस्टोर योर सेंसिबिलिटी। यही सब कारनामों की वजह से जनता की नजरों में ये लोग गिर चुके हैं। ऐसा लग रहा है कि चुनाव नहीं हो रहा, ये पर्सनल एनिमिटी किसी के साथ हो गया।
हम्म।
भाई आप आरोप लगा रहे हैं, भाई होता है पूरी दुनिया भर में ऐसा होता है। पहले भी चुनाव नहीं होते थे क्या? ये लालू यादव, अडानी, आडवाणी जी या फिर प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर आरोप प्रत्यारोप नहीं लगाते थे? लगता था।
ये मुलायम सिंह के साथ क्या इन लोगों का राजनीतिक झगड़ा नहीं था? होता था। यही लालू परिवार, मुलायम सिंह परिवार शादी हो रही है तो वहां पे आडवाणी जी भी जाते हैं, मोदी जी भी जाते हैं। अब क्यों ये माहौल बदल गया? क्यों ये माहौल बदल गया? जमाना था दस बीस साल पहले लालू के घर में शादी हो रही है, आडवाणी जी जा रहे हैं, बड़े बड़े लीडर जा रहे हैं।
जी।
इन लोगों के बीच एक पर्सनल रिलेशनशिप भी था। पता नहीं किस तरह का नशा ये लोग कर रहे हैं, बुद्धि भ्रष्ट हो गई इन लोगों की। और इन लोगों के ईगो के चक्कर में देश का जो डेमोक्रेसी है, देश का जो तंत्र है, हिंदुस्तान का जो पूरा जो ब्यूटी है, राजनीतिक कल्चर जो है, वो बर्बाद हो रहा है। इनके ईगो को भी सर माथे पे ले लें हिंदुस्तान की जनता, अगर ये खुद से कमाई हुई चीज होती। बाप दादा के किए हुए काम के ऊपर जो है ये लोग सिर्फ ऐश मौज करना चाहते हैं।
हम्म।
तो अभी फैसला अब एक घंटे में शुरू हो जाएगा। आज सचेत रहने की आवश्यकता है।
फिर अलग-अलग रोना भी सामने आएगा।
रोना धोना नहीं, आज तो मुझे बहुत ही, आज बहुत ही डर सा लग रहा है कि लोग पता नहीं क्या करेंगे, क्योंकि इन लोगों की राजनीतिक ट्रेनिंग नहीं हुई है।
हम्म।
दर दर ठोकर खाया हुआ होता है ये लोग, गांव-गांव, जगह-जगह, गली मोहल्ले में जाकर के राजनीतिक कैंपेन, जो राजनीतिक जो कार्यकर्ता होते हैं वो काम अगर इन लोगों ने किया होता ना, इस तरह की वाहियात बातें ये लोग नहीं करते। पार्टी के ऊपर कब्जा कर लिया है, चमचों को साथ में रख लिया है। वैसे चमचे जो पंचायत का चुनाव नहीं जीत सकते हो, देश की रणनीति और राजनीति जो है तय करने में लगे हुए हैं। तो देखिए, फैसला तो कर दिया है हिंदुस्तान की जनता ने, उसकी काउंटिंग बस अब शुरू होने वाली है, बस कुछ देर में ट्रेंड सारा शुरू होगा। तो देखिए कि कहां कहां ये लोग उपद्रव मचाते हैं और किस तरीके से आज ये तमाम लोग जो संविधान की रक्षा के लिए आए थे, डेमोक्रेसी को बचाने के लिए आए थे, आज संविधान और डेमोक्रेसी को तार-तार करने वाले हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो लोकसभा चुनाव 2024 का रिजल्ट अब से कुछ ही घंटों बाद क्लियर हो जाएगा। रिजल्ट के बाद तमाम पार्टियों की तरफ से किए जा रहे दावों की पोल खुल जाएगी। एक तरफ सत्ता पर काबिज होने वाला जश्न मनाएगा तो दूसरी तरफ लोग अपनी हार पर आंसू बहाएंगे। सबसे बड़ा सवाल मैं आज के लेता ही, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।